कितना कमाती है, कितने आते हैं। मैं आपको बता दूं, Youtube से जो हम कमाते हैं।
आपने इतनी जल्दी कम एज में शादी क्यों की? अगला सवाल पूछा है किरण रावत जी ने, बेबी प्लानिंग कब करोगे? सबसे ज़्यादा ना लोगों की यही सोच रहती है कि देवरानी जेठानी जो होते हैं ना वो एक साथ नहीं रह सकते, इनकी बॉन्डिंग बनती ही नहीं है। क्या आपको भी ऐसा लगा स्टार्टिंग में कि यूट्यूब छोड़ दूँ, इतनी मेहनत के बाद वीडियो वायरल ना होना? हमने यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर लिया, फुल टाइम भी यूट्यूब को दे दिया, लेकिन हमारे व्यूज़ नहीं आते हैं, हमारे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ते हैं। सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा पहलाग और छोटू को मेरा ढेर सारा प्यार। मेरा नाम है हिना कार्तिक फसवान और स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel Hinu vlogs Uttarakhandi पे। आज की वीडियो में मैं देने वाली हूँ आप लोगों के सवालों के जवाब। मैंने दो दिन पहले ना कम्युनिटी में पोस्ट किया था क्यू एन ए के लिए, तो आप लोगों ने उसमें भर भर के कमेंट किए हैं, भर भर के क्वेश्चन पूछे हैं, तो आज मैं उसी के जवाब दूंगी। आप लोगों को एक और बात बताना चाहती हूँ, काफ़ी लोगों ने एक ही सवाल पूछ रखा है, तो मैं उन लोगों का नाम नहीं लिख सकती और बार बार वही कमेंट मैं रीड नहीं कर सकती, तो मैं आप सभी लोगों का जो सेम सवाल होगा ना उसका जवाब एक साथ दे दूंगी, तो आप लोग बुरा मत मानिएगा कि मेरा नाम नहीं आया करके। तो चलिए जी, आप सवालों के जवाब देना स्टार्ट करते हैं। और पहला सवाल यहाँ पर पूछा है रंजीत सिंह जी ने। इन्होंने पूछा कि अपनी शादी की वीडियो पूरी डाली है यूट्यूब में, तो मैं आप सभी लोगों को बताना चाहती हूँ मैंने अपनी शादी की वीडियो पूरी यूट्यूब में डाली हुई है, आप पुरानी वीडियो चेकआउट कर लीजिए, वहाँ पर आपको मेरी शादी की वीडियोज मिल जाएंगी। दूसरा सवाल भी काफ़ी लोगों ने पूछा हुआ है और इन लोगों का सवाल है, हमने यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर लिया, फुल टाइम भी यूट्यूब को दे दिया, लेकिन हमारे व्यूज़ नहीं आते हैं, हमारे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ते हैं। तो मैं आप सभी लोगों को बोलना चाहती हूँ, काफ़ी लोग दूसरों की वीडियो देख के अपना चैनल भी खोल लेते हैं और उस पर यूट्यूब पे वीडियो बनाना स्टार्ट कर देते हैं। स्टार्टिंग में शौक की वजह से एक दो वीडियो डालते हैं, कोई दस पंद्रह इतनी वीडियोज़ डालते हैं, फिर उसके बाद डिमोटिवेट हो जाते हैं, दूसरों के व्यूज़ आ रहे हैं हमारे वीडियो में सिर्फ दस बीस ऐसी व्यूज़ आ रहे हैं करके वो डिमोटिवेट हो जाते हैं और वीडियो बनाना छोड़ देते हैं, फिर कभी कभी डालते हैं। तो अगर आपको अपनी वीडियो में व्यूज़ चाहिए, सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहते हो, तो मैं आप लोगों से ये बोलना चाहती हूँ, आप डेली वीडियोज़ डालें और डिमोटिवेट मत होइए। स्टार्टिंग में जब आप चैनल खोलते हैं तो अच्छी अच्छी वीडियोस डालिए, अपनी फैमिली को मिलाइए, जो भी आप लोगों के पास है वो। और कुछ ना कुछ चीज़ ऐसी होती है, जैसे हम पहाड़ों में रहते हैं तो हमारा पहाड़ जो है ना वो प्लस पॉइंट है, हमारे पहाड़ की वीडियो देखना काफ़ी लोग पसंद करते हैं। और यूट्यूब तो किसी का सगा है नहीं, मेरे एक लाख हैं तो मेरा भी नहीं है, आपके सौ होंगे हज़ार होंगे तो आप लोगों का भी सगा नहीं है। तो आप लोग वीडियो बनाते रहें, कोशिश करते रहें। और यूट्यूब पर एक टाइम ऐसा भी आता है ना कि एक वीडियो वायरल होती है, हर किसी की होती है, किसी के एक महीने में हो जाती है, किसी के पाँच महीने लग जाते हैं, किसी के पाँच साल भी लग जाते हैं। तो मैं आप लोगों से यही बोलना चाहती हूँ, वीडियो डेली बनाइए, डिमोटिवेट मत होइए। अगला सवाल है सोनाली नितिन ब्लॉग का और इनका सवाल ये है कि आपके और आपके मिस्टर जी की लड़ाई भी होती है क्या? <laughs> मैं आप सभी लोगों को बताना चाहती हूँ, जो मिस्टर जी और मेरी ना कभी कभी लड़ाई हो जाती है और हमारी लड़ाई किसके ऊपर होती है वो भी मैं आपको बताती हूँ। हमारी लड़ाई होती है ब्लॉग के ऊपर और अभी भी मैं ये वीडियो बना रही हूँ ना तो अभी भी थोड़ी बहुत मिस्टर जी मेरे को डांट रहे हैं। मतलब ऐसी वाली लड़ाई नहीं होती हमारी। मिस्टर जी मुझे डांटते हैं, बोलते हैं कि इतने टाइम हो गया है तो तुम अपने आप को थोड़ा सा आगे करते रहो, अच्छा बोलना सीखो, क्योंकि मैं क्योंकि मुझसे क्या होता है ना बोलने में थोड़ा सा वो रह जाता है। मिस्टर जी मुझे सिखाते हैं शब्द जो होते हैं बट मुझसे वो बोला नहीं जाता है, तो इसी बीच में हमारी लड़ाई हो जाती है। <laughs> अगला सवाल यहाँ पर आ रखा है सुमन नेगी जी का और इन्होंने पूछा है दीदी हिमानी का बच्चा कैसे मरा? तो ये तो हमें भी कंफर्म नहीं है कि हिमानी का बच्चा कैसे मरा। जब मम्मी सुबह दूध निकालने के लिए गई थी ना तो वहाँ पे बच्चा मर चुका था और हमें ये लगता है उस टाइम पर गाय की बीमारी आई थी, हिमानी के पीठ पे भी पूरे दाने निकल चुके थे। वैसे हम उसको इंजेक्शन वगैरह भी लगा रहे थे लेकिन हिमानी ने ना दूध देना भी कम कर दिया था और बछड़ा भी ना हिमानी का दूध ही पीता था, तो मे भी हमें ये लगता है कि बीमारी की वजह से शायद बछड़ा नहीं रहा। अगला सवाल है देवा धामी का और इनका सवाल है आप और आपकी देवरानी में बड़ा कौन है? तो मैं आप सभी लोगों को बताना चाहती हूँ और मैंने पहले भी बताया हुआ है, तो हम दोनों में से बड़ा मेरी देवरानी जी बड़ी हैं मुझसे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे हर्षित राज का और इन्होंने मिस्टर जी के लिए पूछा हुआ है मिस्टर जी क्या काम करते हैं। मैंने आप सभी लोगों को पहले भी बताया हुआ है कि मिस्टर जी और भैया क्या काम करते हैं, फिर भी जो नए जुड़े हैं मैं उनको बताना चाहती हूँ। मिस्टर जी और भैया ना फोटोग्राफी का काम करते हैं, जो वेडिंग प्री वेडिंग शूट वगैरह होती है। नेक्स्ट सवाल पूछा है मदन सिंह ने और इन्होंने पूछा हुआ है आपकी एज कितनी है और आपके हस्बैंड की भी एज कितनी है और आपकी देवरानी और आपके बीच में कितना एज का अंतर है। देवरानी जी और मेरे एज में ना एक या दो साल का अंतर है और मिस्टर जी की एज अभी है छब्बीस, छब्बीसवां लगा हुआ है फरवरी पे और मेरी एज है बीस। से नया सवाल आ रखा है यहाँ पर ललित पहाड़ी ब्लॉगर का और इनका कमेंट है आपके पति की कोई बहन नहीं है क्या? तो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ मेरे मिस्टर जी की एक दीदी हैं जो कि हल्द्वानी में रहते हैं और उनका भी चैनल है सिया लाइफ ब्लॉग्स करके। फिर से नया सवाल गोगो गूगल का, आप हाट कालिका और पाताल भुवनेश्वर गंगोली हाट कब आओगे दी? तो मैं आप लोगों को यही बोलना चाहती हूँ कि जल्दी आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है पूनम बोरा जी ने, ये आपने इतनी जल्दी कम एज में शादी क्यों की? ये तो मुझे भी पता नहीं है कि मैं इतनी जल्दी शादी क्यों की करके, क्योंकि मेरी एज उस टाइम पे 19 थी। मैं इस सवाल का जवाब एक और चीज़ देना चाहती हूँ, अगर मेरी शादी नहीं होती ना तो शायद मैं यूट्यूब पर नहीं आती, आप लोग मुझे जानते भी नहीं। अंजलि अंजू ब्लॉग्स जी ने सवाल पूछा हुआ है आपकी पहली वीडियो कितने महीने में वायरल हुई थी? तो मेरी पहली वीडियो जो वायरल हुई थी उसमें लगभग छः सात महीने लगे थे और वायरल में व्यूज़ कितने आए थे दस पंद्रह हज़ार। तो उसमें भी मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी क्योंकि स्टार्टिंग में मेरे दो हज़ार तीन हज़ार व्यूज़ आते थे। नरी ब्लॉग्स जी ने पूछा हुआ है आप कितने टाइम से यूट्यूब कर रही हो? तो मुझे यूट्यूब पर ना डेढ़ साल हो रखा है। अगला सवाल पूछा है दिव्या रावत जी ने, आप क्यों नहीं हुई भूमि दी की तरह कुमाऊनी लुक में तैयार? तो मैं आप सभी लोगों को बताना चाहती हूँ जल्दी मैं भी कुमाऊनी लुक में तैयार होकर ब्लॉग बनाऊंगी और इंस्टाग्राम पर रील्स भी।
अगला सवाल पूछा है दीपक सिंह मेहरा जी ने और इन्होंने पूछा है, आपने कहाँ तक पढ़ाई की है और आपके मिस्टर जी ने भी? मेरी पढ़ाई अभी भी जारी है। जहाँ तक मेरे मिस्टर जी की बात रही, उन्होंने भी पढ़ाई की, वे फ़र्स्ट ईयर किया, सेकेंड ईयर में उन्हें कॉलेज छोड़ना पड़ा क्योंकि उस टाइम पर घर की कंडीशन थोड़ी ठीक नहीं थी। और दीक्षा मेहरा जी ने सवाल पूछा है, आपके मिस्टर जी और देवर जी शॉप में आजकल क्यों नहीं जाते हैं? मोस्टली व्लॉग में घर ही दिखते हैं। दुकान नहीं जाने का रीज़न ये है कि हमने वो दुकान सेल आउट कर दी है, क्योंकि जब मिस्टर जी लोगों की वेडिंग सीजन रहती ना, उस टाइम पे दुकान महीने दो महीने तक बंद ही रहती थी, उस वजह से ना कस्टमर भी थोड़ा वो हो जाते हैं। लेकिन हमारी एक और शॉप है जो कपकोट पे है, वो रनिंग पे है। फिर से एक नया सवाल आ रखा है विनी कंडारी जी का, इन्होंने पूछा है, दी आप और जीजू इतने क्यूट कैसे हो और आपकी सास अपने बुआरी के साथ इतने प्यार से कैसे रह लेती हैं? उतनी प्यार आपकी माँ भी नहीं करती जितनी की सास cute the. Thank you so much है हमारे वीडियोस देखने के लिए और सासू जी का प्यार आप लोगों को हमारी वीडियोस में दिखता है। तो मैं ये बोलना चाहती हूँ, जब खुद इंसान सही रहता है ना तो आगे से भी रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है। ताली एक हाथ से नहीं बजती है, ताली दोनों हाथ से बजती है। हम भी सास को मम्मी मानते हैं तो मम्मी भी हमें बेटियाँ मानती है, इस वजह से हमारी बॉन्डिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो जो नया सवाल आ रखा है ना, वो एक नेगेटिव की ओर से आ रखा है और शायद मेरे लिए पॉजिटिव करके भी उन्होंने किया होगा। तो जो सवाल है वो पूछा है रंजीत सिंह जी ने, हिनू दी आपकी और देवरानी की नहीं बनती क्योंकि आपको अपने ब्लॉग में कम लेती हैं। तो सबसे ज़्यादा ना लोगों की यही सोच रहती है कि देवरानी जेठानी जो होते हैं ना वो एक साथ नहीं रह सकते, इनकी बॉन्डिंग बनती ही नहीं है, और जो बहनें होती हैं इनकी बॉन्डिंग बनती है। ऐसा कुछ नहीं होता, अगर आप अच्छे होते हैं ना तो सब अच्छा रहता है। तो, तो देवरानी जी और मेरी बॉन्डिंग ना काफ़ी अच्छी है और वीडियो में नहीं आते इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी बॉन्डिंग अच्छी नहीं है। सब चीज़ तो हम लोग वीडियो में नहीं दिखा सकते। और रही बात वीडियो की, तो अगर मैं उस वीडियो में आ जाऊँगी तो मेरे वीडियोज़ भी सेम सेम हो जाएंगे। इस वजह से हम लोग ना ज़्यादातर जब घर में वीडियो बनाते हैं तो थोड़ा अलग अलग लोकेशन से अलग अलग एरिया से बनाते हैं, इसलिए हम लोग वीडियो में ज़्यादातर दिखते हैं नहीं। तो आप प्लीज़ ऐसे नेगेटिव कमेंट मत कीजिएगा। अगर आप लोगों को कमेंट करना है ना तो प्लीज़ पॉजिटिव ही कीजिएगा और हमारा बॉन्डिंग ना बहुत अच्छा है। अगला सवाल पूछा है my creativities and some ideas ने, हेलो दी, मुझे आपसे पूछना था, मैं जो भी डांस की वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसमें कॉपीराइट क्लेम लग रहा है, क्या करूँ जिससे ना लगे, प्लीज़ आंसर देना। तो इसका आंसर यही है, आप लोग या तो नो कॉपीराइट यूज कीजिए या तो सॉन्ग यूज ही मत कीजिए। संदीप सिंह बोरा जी ने पूछा हुआ है, आपने ब्लॉग स्टार्ट कब किया था? मैंने ब्लॉग की स्टार्टिंग की थी 16 अगस्त 2021 को। नेक्स्ट सवाल पूछ रखा है, इनके नाम में ना थोड़ी सी गलती हो रखी है, इनका नाम अभी आ रहा है संगार कपकोट, तो I think मुझे लगता है इनका नाम सागर कपकोट ही होगा। तो इन्होंने पूछा है, दिक कार्तिक भैया आपको इतना सपोर्ट करते हैं और ब्लॉग बनाने के लिए भी उन्होंने ही बोला था, तो आपको कैसा लगता है? मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है, मिस्टर जी ने मुझसे ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग करो बोला, और हमें देख के काफ़ी लोगों ने भी ब्लॉग की स्टार्टिंग की है और काफ़ी जो औरत है ना, उन लोगों के कमेंट आते हैं कि आपके मिस्टर जी को देख के मेरे मिस्टर जी मतलब मेरे हस्बैंड ने भी मुझे सपोर्ट किया। तो जो भी मेरे ये वीडियोस देख रहे हैं, आप भी अपने बहू, बेटू, अपनी बीवी, अपने हस्बैंड को सपोर्ट कीजिए। अगला सवाल है बलवंत सिंह जी का, इन्होंने पूछा है आपका फेवरेट कलर कौन सा है? तो मेरा फेवरेट कलर ना ब्लू है। अंजलि अंजू ब्लॉग जी ने सवाल पूछा है, क्या आपको भी ऐसा लगा स्टार्टिंग में कि यूट्यूब छोड़ दूं, इतनी मेहनत के बाद वीडियो वायरल ना होना? तो मुझे भी ऐसा लगा था स्टार्टिंग में, जब मैं वीडियो डालती थी व्यूज़ नहीं आते थे, तो मैंने सोचा इतनी मेहनत कौन करे, और एक तो फिर लोगों में बनाना हुआ, शर्म भी लगती थी उस टाइम पर, बट मेरी हिम्मत, मेरे मिस्टर जी और मेरा परिवार ने मेरा पूरा साथ दिया, जिसकी वजह से मैं आज इतने यहाँ पर पहुँची हूँ। एक लाख मेरे सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। देवाधामी जी ने सवाल पूछा है, आप और कार्तिक पहली बार कब और कहाँ मिले थे? तो इस सवाल से रिलेटेड बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि अपनी लव स्टोरी बताओ। तो अगर मैं लव स्टोरी इसमें बता दूंगी ना तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो कभी नेक्स्ट टाइम बताऊंगी। और नेक्स्ट टाइम बोल के बहुत टाइम लगा दिया मैंने, लगभग नेक्स्ट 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 बोल के। तो आप लोगों के कमेंट भी आ रहे हैं कि आप लोग हमेशा नेक्स्ट टाइम बोलते हो और अपनी लव स्टोरी नहीं बताते हो, तो आपको जल्दी हमारी लव स्टोरी की वीडियो देखने को मिलेगी और इस सवाल का जवाब भी मैं लव स्टोरी वाली वीडियो में ही दूंगी। सवाल पूछा है राधा जोशी उत्तराखंडी जी ने, प्लीज़ पिक माय क्वेश्चन, अपना फ़ोन स्टैंड का प्राइस बताओ सिस्टर जिससे आप ब्लॉग बनाते हो। तो मेरे फ़ोन स्टैंड का प्राइस है चौदह सौ रुपये। अगला सवाल पूछा है राजेश नेगी व्लॉग जी ने, इन्होंने पूछा है शादी से पहले ज़्यादा खुश थे या शादी के बाद? तो मेरी वीडियोस में आपको दिखता ही होगा मैं हमेशा ज़्यादातर खुश रहती हूँ। जब मेरे मिस्टर जी और मेरे फैमिली मेरे साथ है ना, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी रहती है। और ससुराल में खुश रहने का रीज़न ये भी रहता है, अगर आप बहू को बेटी समझते हो और पति भी पत्नी की इज्जत करता है, उसे सपोर्ट करता है ना, तो हम लोग खुशी तो रहेंगे ना। अगला सवाल पूछा है किरण रावत जी ने, बेबी प्लानिंग कब करोगे? तो ये कमेंट ना काफ़ी सारे आते हैं और इसका जवाब मेरे पास कुछ भी नहीं है, क्योंकि बेबी प्लानिंग ऐसे खिलौने वाली चीज़ नहीं है और अभी मेरी एज भी लगभग छोटी है, तो हम लोग इस बारे में अभी कुछ नहीं सोच रहे। एक बार ना फ्यूचर की प्लानिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग बेबी प्लानिंग भी कर ही लेंगे। और आपको जो मैं डेली व्लॉग्स बनाती हूँ ना, उस पर तो पता चल ही जाएगा। अगला कमेंट आया है साक्षी फ्रॉम अल्मोड़ा, हाय हिनुदी, पहली बात तो ये कि मुझे आपके ब्लॉग अच्छे लगते हैं, थैंक यू सो मच. मेरा क्वेश्चन है कि आप अपनी इंगेजमेंट एंड शादी की एल्बम दिखाओ प्लीज़। तो मैं आने वाले दिनों में आपको अपनी एंगेजमेंट और शादी की एल्बम भी ज़रूर दिखाऊंगी। दूसरा कमेंट है वो काफ़ी लोगों द्वारा पूछा गया है, तो उसका जवाब आपको मेरे मिस्टर जी देंगे, है ना?
कौन सा है?
यूट्यूब कम, यूट्यूब इनकम के ऊपर।
जो ये यूट्यूब इनकम के ऊपर बहुत सारे कमेंट आते हैं, मैं बेसिकली देखता हूँ कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि यार कितना कमाती है, कितने आते हैं। मैं आपको बता दूं, YouTube से जो हम कमाते हैं वो बीस से पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ कमाते हैं। जो हाल ही में आपने हमारी वन लाख वाली वीडियो देखी होगी जो हमने बनाई थी मम्मी पापा के साथ, वो सिर्फ एक मोटिवेट था कि उसको देख के बहुत सारी बहुएँ आगे को जाएँ, बेटियाँ, मतलब एक उम्मीद आए कि हाँ यार जब ये कमा सकते हैं तो हम भी कमा सकते हैं।
हम्म।
इस वजह से वो मोटिवेशन के लिए वो वीडियो बनाई थी।
हम्म। तो मैंने आप लोगों के सवालों के जवाब आप लोगों को दे दिए हैं। कुछ सवाल मैंने स्किप भी किए क्योंकि वो सेम क्वेश्चन थे और कुछ सवाल ऐसे आ रखे थे ना जिनका आंसर मैं आप लोगों को दे नहीं सकती थी, मुझे खुद ही समझ में नहीं आ रहा था कि इसका आंसर क्या होगा। तो अब इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं हिनू मिलती हूँ आपको जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें और अपने ख्याल रखें। Bye bye.